तो अगर आप परफेक्शनिस्ट हैं और इस वजह से आपके प्रोजेक्ट अधूरे रह जाते हैं तो यह बुक Finish की समरी सुनकर आप जानेंगे कि अपने हर गोल को कैसे अच्छे से स्टार्ट और Finish कर सकते हैं। दोस्तों, कई बार हम बड़े जोश से कोई काम शुरू करते हैं, लेकिन बीच में ही फिर उसे अधूरा छोड़ देते हैं, उसे Finish नहीं कर पाते। इसका मेन रीज़न है कि हम परफेक्शनिज्म के माइंडसेट में फंस जाते हैं। इसका मतलब है हम हर काम को परफेक्ट तरीके से करना चाहते हैं। अगर हमें लगे कि काम परफेक्ट नहीं हो रहा है तो हम घबरा जाते हैं और रुक जाते हैं, उस काम को बीच में ही छोड़ देते हैं। कभी-कभी हम इसलिए भी काम पूरा नहीं कर पाते क्योंकि हम सोचते रह जाते हैं कि जब हर सिचुएशन परफेक्ट होगी तभी उस काम को करेंगे। इसके साथ-साथ हमारे दिमाग में बहुत से आइडियाज़ होते हैं और हम हर आइडिया को ट्राई करने लग पड़ते हैं। इससे एक भी काम ठीक से नहीं हो पाता। तो आइए सुनते हैं और जानते हैं कि इन सब प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन क्या है और कैसे हम अपने शुरू किए हर काम को Finish कर सकते हैं। Chapter one, make realistic goals. दोस्तों, वैसे तो हम सब गोल्स बनाते हैं, लेकिन कुछ लोग अनरियलिस्टिक गोल बना लेते हैं। ऐसे गोल्स जिन्हें अचीव करना बहुत मुश्किल होता है। ऐसा दो कारणों से हो सकता है। या तो आपने उस गोल्स को लिए अपना काम टाइम अलॉट नहीं किया है, या गोल्स ऐसा है जिसे पूरा करने की आपके पास एक्सपर्टाइज नहीं है। आइए एग्जाम्पल से ये समझते हैं। मान लीजिए एक ब्लॉगर जिसकी जॉब भी है, सोचता है कि वह हर दिन 2000 शब्दों की अच्छी ब्लॉग पोस्ट लिखेगा, तो उसका यह गोल अनरियलिस्टिक है। वह हर दिन पोस्ट नहीं लिख पाएगा, अगर कोशिश करेगा भी तो दिमागी रूप से थक जाएगा और फिर फ्रस्ट्रेट होकर ब्लॉग करना ही बंद कर देगा। इस तरह से वह ब्लॉग के काम को Finish नहीं कर पाएगा। इसके बजाय अगर वह हफ्ते में दो पोस्ट का गोल रखे तो शायद उसे आसानी से कर पाएगा। उसे कोई फ्रस्ट्रेशन या थकान भी नहीं होगी और इस तरह एक साल में बहुत ज़्यादा ब्लॉग पोस्ट लिख लेगा, जिससे उसका ब्लॉग रैंक करेगा, ट्रैफिक आएगा और पैसे भी कमाने लग पड़ेगा। इसलिए दोस्तों, अनरियलिस्टिक गोल मत बनाइए, ऐसा गोल जो आपकी पहुंच में ही ना हो। दूसरों को देखकर भी गोल मत बनाइए। हो सकता है दूसरे के पास ज़्यादा टाइम और एक्सपर्टाइज एक्सपर्टाइज हो और आपके पास ना हो। इसलिए सक्सेसफुल होने के लिए पहला कदम है एक रियलिस्टिक गोल्स बनाना। Point two, not to be list. दोस्तों, हमें हमेशा टू डू लिस्ट बनाने के लिए बोला जाता है, लेकिन राइटर ने कहा है कि हमें एक नोट टू डू की लिस्ट भी बनानी चाहिए। मतलब ऐसे कामों की लिस्ट जो हमें नहीं करने या आगे से करना छोड़ देंगे। दिन भर हम ऐसे कामों में उलझे रहते हैं जो सिर्फ हमारा टाइम वेस्ट करते हैं और हमारी प्रोडक्टिविटी में भी कुछ भी ऐड नहीं करते। हमें ऐसे कामों से बचना चाहिए। इसके लिए अपनी प्रायोरिटी डिसाइड कीजिए। सबसे पहले वो काम कीजिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे काम ना करें जो आपका टाइम वेस्ट करते हैं, जैसे आपकी नॉट टू डू लिस्ट में ये काम आ सकता है। फालतू की मीटिंग, कन्फ्रेंशन या सेमिनार, टीवी, फेसबुक, टिकटॉक, यूट्यूब आदि। बहुत से लोग घंटों टीवी देखते रहते हैं। लगता है उन्हें हर न्यूज़ का पता होना चाहिए, नहीं तो वे बाकी लोगों से पीछे रह जाएंगे। लेकिन दोस्तों, टीवी ज़रा भी ज़रूरी नहीं होता, इससे आप कुछ भी अचीव नहीं करते।
और अगर आपको कोई न्यूज़ पता ही नहीं होगी तो आपकी लाइफ रुक नहीं जाएगी। इसलिए इन सब चीज़ों का टाइम बहुत लिमिट कर दीजिए। जैसे राइटर को अगर नॉवल लिखना है तो उसे सुबह उठकर सबसे पहले राइटिंग का काम करना चाहिए, ना कि एफ़ या टीवी पर न्यूज़ सुनने बैठ जाना चाहिए। इससे उसके दिमाग में हज़ारों फालतू के थॉट्स आ जाएँगे और नॉवेल्स के अच्छे थॉट्स ख़त्म हो जाएँगे। तो उस तरह इन फालतू की चीज़ों को ना करके आप अपने लिए बहुत सा टाइम जुटा लेंगे, जिससे आपको इम्पोर्टेंट काम के लिए बहुत सा समय मिल जाएगा। Point three, make work fun. दोस्तों, हम हमेशा दूसरों को कहते सुनते हैं कि सीरियस होकर काम करो। स्कूल से ही टीचर्स भी सबको साइलेंट होकर बैठने को कहते हैं और सीरियसली स्टडी पर ध्यान देने को कहते हैं। लेकिन सीरियस होकर काम करने से वह बोझ लगता है, इसलिए बहुत से लोग काम को Finish नहीं कर पाते क्योंकि वे बोर हो जाते हैं और थका थका सा फील करते हैं। ऐसे लोग फिर नया काम भी नहीं करना चाहते। इसलिए राइटर ने कहा है कि हर काम को फ़न बना लो, इससे वह बोझ नहीं लगेगा और आप उसे मज़े से कर पाओगे। कितना अच्छा हो अगर टीचर्स भी हर सब्जेक्ट को फ़न बना दें, उन्हें गेम्स और प्रोजेक्ट्स करवाएं, उन्हें अपनी बात चाहें वह उल्टी सीधी भी हो रखने दें, बाद में उसमें सुधार कर दें। इससे हर बच्चा पढ़ना चाहेगा और कोई फेल नहीं होगा। लेकिन स्टडी को बहुत बोरिंग तरीके से पढ़ाया जाता है और बच्चों को यह बोझ लगता है, इसलिए बहुत से बच्चों का पढ़ाई करने का मन ही नहीं करता। दोस्तों, आप अपने काम को फ़न कैसे बना सकते हो, उसके लिए कुछ तरीके ऐसे हैं। हर आधे घंटे में ब्रेक लेते रहें, मनपसंद म्यूज़िक सुन लें, गार्डन में छोटी वॉक लें, जोक्स पढ़कर हंसें, किसी डांस नंबर पर डांस करें आदि। तो दोस्तों, इस तरह आप लगातार काम कभी ना करें, बीच बीच में ब्रेक लेते रहें और ऊपर दिए कोई से भी फ़न फील्ड काम कर सकते हैं। इससे आप हर पल फ्रेश रहेंगे और आपको लगेगा ही नहीं कि आप कोई बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। जैसे अगर एक राइटर दिन में छः घंटे लिखते हैं का गोल बनाता है तो सुनने में यह गोल बहुत बड़ा और बोरिंग लगेगा, लेकिन अगर वह राइटर हर आधे घंटे में उठकर ब्रेक लेता रहेगा और बाहर गार्डन में घूमते हुए म्यूज़िक सुनेगा तो उसे यह काम ज़रा भी बोझ नहीं लगेगा और ऐसे ही उसके छः घंटे कब गुजर जाएंगे उसे पता ही नहीं चलेगा। तो इस तरह आपने हर काम में फ़न एलिमेंट जोड़ दें, इससे आप भरपूर ज़िंदगी भी जी सकेंगे और अपने गोल्स भी कंप्लीट होते रहेंगे। Four, reward and motivate. अगर आपको अपना काम या गोल Finish या कंप्लीट करना है तो आप उसे हमेशा किसी रिवॉर्ड से लिंक कर दें। जैसे अगर बॉडी बिल्डिंग करनी हो तो यह सोचें कि इससे आप हैंडसम लगेंगे और आपको अच्छी गर्लफ्रेंड मिलेगी। अगर ब्लॉग शुरू करना हो तो यह सोच लें कि आपको पॉजिटिव इनकम होने लगेगी। अगर आपको सेल्फ हेल्प बुक पढ़नी हो तो यह सोचें कि इससे आपको बहुत सा ज्ञान मिलेगा और आप दूसरे लोगों से ज़्यादा सफल हो पाएंगे। गोल में रिवार्ड को लिंक कर देने से आप मोटिवेशन से भर जाते हैं और आपकी प्रोडक्टिविटी भी बहुत बढ़ जाती है और आप गोल को Finish लाइन तक पहुंच जाते हैं। Point five, target progress not perfection. बहुत से लोग सोचते हैं कि मैं इस काम को परफेक्टली कैसे करें, इसलिए वो सोचते रह जाते हैं और ज़रा सा भी कमी हो तो वह काम शुरू ही नहीं करते। लेकिन राइटर कहते हैं कि आप प्रोग्रेस पर ध्यान दें, ना कि परफेक्शन में। परफेक्ट टाइम कभी नहीं आता और ना ही परफेक्ट मूड या मोटिवेशन। आपके पास जो है उसी से काम पर जुट जाएं। पहले काम को रफ वर्जन ही बना लें, फिर उसमें इम्प्रूवमेंट करते जाएं। इससे अपने आप ही परफेक्शन आती चली जाएगी। जैसे विंडोज़ का पहला वर्जन परफेक्ट नहीं था, लेकिन विंडो टेन तक आते आते ही बिल गेट्स ने इसे परफेक्ट बना दिया, बल्कि वे आगे भी इसे इम्प्रूवमेंट करते जाएंगे। इसलिए दोस्तों, परफेक्शन के सिंड्रोम से बचिए।
आप सिर्फ काम करने पर ध्यान दीजिए। यह मत सोचिए कि अगर यह कमी रह गई तो क्या होगा, लोगों को पसंद नहीं आया तो क्या होगा। यह सब बिल्कुल भी ना सोचें। पहले काम कर दीजिए, फिर लोगों की फीडबैक देखकर उसे सुधार करती है। परफेक्शन का इस तरह आती है। Point seven, don't depend on data. अक्सर हमें डाटा को देखकर भ्रमित हो जाते हैं। जैसे कुछ लोग बार बार अपने बैंक अकाउंट में अपना बैलेंस चेक करते रहते हैं और सोचते हैं कि काश उनके पास इतने पैसे होते तो वे कितने खुश होते। कुछ लोग वेट लॉस की चाहत में बार बार वेटिंग मशीन पर खड़े होकर देखते हैं कि कितना वेट लॉस आकर मिल गया। बहुत से ब्लॉगर शुरू से तीन हफ्ते महीनों में बार बार अपनी ट्रैफिक का डाटा देखना शुरू कर देते हैं। लेकिन दोस्तों, यह सब करना बंद करें। किसी भी काम के डाटा को बार बार चेक ना करें। शुरू में सिर्फ काम करने पर फोकस करें या दूसरों के शब्दों में कहें तो कर्म करें, फल अपने आप मिलेगा। क्या आप आज आम का पेड़ लगाकर तीसरे महीने जाकर देखने लगते हो कि आम लगे हैं या नहीं? इस तरह डाटा से भ्रमित ना हो। इससे आप डिमोटिवेट हो जाते हैं और उस काम को कभी भी Finish नहीं कर पाते। इससे अच्छा है फ़न के साथ साथ उस काम को करें और एक दिन आप देखोगे कि डाटा भी आपको फेवर में आ जाएगा। Eight, it's okay not to finish. दोस्तों, हालांकि इस बुक का टाइटल Finish है, लेकिन आपको कभी भी प्रेशर में नहीं आना है। अगर कोई काम आज Finish नहीं हुआ तो आपको पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। घर जाएं, आराम से नींद लें और अगले दिन फ्रेश माइंड से उस काम को करें, फिर से शुरू करें। कुछ लोग काम में इतना डूब जाते हैं कि उन्हें खाने पीने की भी होश नहीं रहता। बहुत से एंटरप्रेन्योर हमेशा अपने बिजनेस के बोझ से स्ट्रेस में रहते हैं। इससे उनके बाल भी जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं और हार्ट की कई बीमारियां लग जाती हैं। काम Finish करने का यह मतलब नहीं है कि आपको सब कुछ एक दिन में ही कर लेना है। इसका सबसे अच्छा तरीका है टाइमलाइन बनाना। बिजनेस या दूसरे प्रोजेक्ट सालों में लगते हैं, इसलिए हड़बड़ी किसी बात की, हर चीज़ आराम से करें और वह भी फ़न एक्टिविटीज़ के साथ काम करें और लाइफ से भरपूर एंजॉय करें। यही इस बुक का मैसेज है। तो दोस्तों, अगर Finish book की समरी सुनकर आपको पसंद आई हो, आपको कैसा लगा तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा।